हेलो स्टूडेंट्स तो कल जो है मैंने रात के समय एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई थी Patwari exam की। और कई सारे छात्रों को वो हाई भी लगी है कि इसमें जो है आप काफ़ी ज़्यादा बता रहे हो हाई। कुछ से मैंने बात भी की उसके बाद भी। और देखो, कुछ स्टूडेंट्स के तो मार्क्स मैंने भी पता किए हैं, है ना। हमें, हमारे एक स्टूडेंट हैं जिनका वीडियो में भी सिलेक्शन हो रखा था, तो लगभग उनके अभी के ठीक ठाक सारे जोड़ के लगभग अठहत्तर उनका हो रहा है, है ना, सतहत्तर या अठहत्तर तक। तो फिर मेरी सुबह एक और हमारे मित्र हैं चंपावत से, बिष्ट जी, उनसे भी बात हुई है, तो उन्होंने भी बताया कि बहुत ज़्यादा हाई वाले भी कम मिल रहे हैं उनके जानने में भी, जो उन्होंने टॉपर्स या बाकी बच्चों से भी बात की होगी। तो देखो, मैंने इसमें 78 लिखा था जनरल के लिए, और वो कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं बताया है, वो एक रफ़ आइडिया है कि मान लो कुछ ज़िले ऐसे हैं जिसमें बहुत हाई चली जाती है, बाकी कई ज़िलों में कम भी जा सकती है, है ना। तो ज़्यादा तो नहीं, मैं उसमें ज़्यादा भी नहीं कह सकता, लेकिन देखो अभी भी मैं पिचहत्तर छिहत्तर से नीचे नहीं मानता हूँ मेरिट, क्योंकि जनरल की जो है इससे नीचे जाएगी, क्योंकि मेरिट हमेशा क्या है सरप्राइज़ ही करती है और ज़्यादातर वो अप ही जाती है। बहुत कम ही ऐसा आपको मिलेगा कि जितना आपने सोचा था उससे भी नीचे चली गई है, है ना। क्योंकि अभी आपको हो सकता है ये लग रहा हो कि भाई कोई इतने नंबर वाला नहीं मिल रहा है, इतने वाला नहीं सुनने दे रहा है, तो ज़रूरी नहीं हर कोई ये नंबर आप हमें पता चल पा रहे हो। तो इसलिए मेरे को तो लास्ट जो है 75 या 76 जनरल कट ऑफ रहने का ही उम्मीद है मैक्सिमम। हाँ, कुछ एक ज़िलों में हो सकता है देखो डाउन चली जाए मेरिट, ठीक है ना, लेकिन मैक्सिमम मेरा ये अप्रोच है अभी भी। तो मैं अपनी कट ऑफ ज़्यादा जो मैंने सोची है वो मेरी सोच है, है ना। बाकी देखो जल्दी इसका रिजल्ट भी आ जाएगा तो पता चल ही जाएगा, और उम्मीद है जितना आप अगर सोच ही रहे हो तो उतना ही चली जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, सिलेक्शन हो जाए और क्या चाहिए, ठीक है। तो सभी को एक बार फिर से शुभकामनाएं। और कल भी एक परीक्षा है, पीसीएस के मेंस एग्जाम कल से स्टार्ट हो रहे हैं।